दोस्तों, Bigg Boss season 18 को लेकर अब Bigg Boss season 16 की कंटेस्टेंट निमृत कौर आहलूवालिया ने एक ऐसी बात कह डाली, एक ऐसी सीक्रेट बात बिग बॉस को लेकर निमृत कौर आहलूवालिया ने कही है, जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसकने वाली है। इस तरह का पर्दाफाश निमृत कौर आहलूवालिया ने किया है। निमृत कौर आहलूवालिया जो है वो Bigg Boss season 16 में काफी पॉपुलर हुई थी। I think top 7 या टॉप 8 तक निमृत कौर आहलूवालिया पहुंची भी थी। बिग बॉस ने भी निमृत कौर आहलूवालिया का काफी फेवर किया था, इसलिए कोई ये नहीं समझ पा रहा कि आखिरकार निमृत कौर आहलूवालिया ने इतना बड़ा खुलासा क्यों किया, जबकि बिग बॉस की जो जर्नी थी निमृत कौर आहलूवालिया वो काफी अच्छी रही थी। ऐसे में कौन सा बड़ा पर्दाफाश कर दिया, कौन सा बड़ा खुलासा कर दिया है, जिसको लेकर अब हर कोई निमृत कौर आहलूवालिया से सवाल भी पूछ रहा है कि आपने ऐसा क्यों कहा। क्या है पूरी की पूरी खबर इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। जैसा कि आप सब जानते ही हो कि 6 अक्टूबर से बिग बॉस सीजन जो 18 है वो शुरू होने वाला है। ग्रैंड प्रीमियर हम सबको 6 अक्टूबर को देखने को मिलने वाला है, जिसमें Nia Sharma का नाम सबसे ऊपर आ रहा है कि Nia Sharma हम सबको देखने को मिलेंगी। इसी बीच अब कंट्रोवर्सी होना शुरू हो चुकी है। देखो, बिग बॉस जब भी आता है कंट्रोवर्सी लेकर आता है। ऐसे में ये सीजन भी कंट्रोवर्सी लेकर आया और ऐसी कंट्रोवर्सी जो Bigg Boss season 16 के कंटेस्टेंट के साथ जुड़ी हुई है। निमृत कौर आहलूवालिया का हाल ही में एक इंटरव्यू हुआ, जहां पर निमृत से बिग बॉस को लेकर जब सवाल पूछे गए तो निमृत कौर आहलूवालिया ने खुलासा कर दिया। निमृत ने कहा कि कहीं ना कहीं उनसे यह सवाल पूछा कि क्या बिग बॉस जो एक स्क्रिप्टेड शो है, क्योंकि इससे पहले कई सारे कंटेस्टेंट ये दावा कर चुके हैं कि बिग बॉस एक स्क्रिप्टेड शो है, तो निमृत ने कहा कि हाँ, बिग बॉस कई हद तक एक स्क्रिप्टेड शो है और मेकर्स जो हैं जिस तरह से शो को चलाना चाहते हैं उस तरह से चलाते हैं। निमृत ने कहा कि सबसे पहली बात, कन्फेशन रूम में जब एक एक करके कंटेस्टेंट को बुलाया जाता, आपने देखा होगा कि कन्फेशन रूम में कंटेस्टेंट को बुलाया जाता है और वहां पर उन्हें ये बताया जाता है कि आप कौन से कंटेस्टेंट को आगे बढ़ता देखना चाहते हैं, कौन सा कंटेस्टेंट अच्छा नहीं खेल रहा है, ये सारे सवाल उनसे पूछे जाते हैं और उन्हें भड़काया जाता है कि आप अब बाहर जाकर ये करो, इस कंटेस्टेंट को आप ये कहो, उस कंटेस्टेंट को आप ये कहो। दूसरी बात निमृत कौर आहलूवालिया ने कही कि वीकेंड का वार पर आप सबने देखा होगा कि salman khan सबके सामने एक कंटेस्टेंट को फटकार लगाते हैं और फिर बाकी के कंटेस्टेंट से पूछते हैं कि ये जो कंटेस्टेंट है इसने सही किया था या गलत किया था, और सलमान उसी से सवाल पूछते हैं जिसको salman khan लड़वाना चाहते हैं। यानी मेकर्स जो हैं वो अपनी मर्जी से दुश्मन बना देते हैं, मेकर्स अपनी मर्जी से दो कंटेस्टेंट को एक दूसरे से लड़वा देते हैं। इस तरह का ये शो है और कहीं ना कहीं मेकर्स ही इस शो के पूरे के पूरे स्क्रिप्टेड शो को बनाते हैं, लड़वाते हैं और हर एक कंटेस्टेंट को एक दूसरे का दुश्मन भी बनाते हैं। तो ऐसा ये शो है, वेल एडिटेड शो है ये। तो आपका इसके बारे में क्या मानना है, Bigg Boss 18 को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।